मेरे सामाजिक परिवार के सभी सदस्यों को यथोचित प्रणाम, राम राम। स्वागत है आपका अपने कार्यक्रम HST Jyotish में। दोस्तों, अभी तक हमने 12 लग्नों में कौन ग्रह योग कारक है, कौन ग्रह मारक है, कौन ग्रह समय, इसकी चर्चा की थी। आज हम अलग से हट करके दूसरी चर्चा पर बात करेंगे कि ग्रहों की कौन कौन सी दृष्टियां होती हैं। प्रोग्राम में जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि कमेंट्स के माध्यम से हमें बताएं कि आपको हमारा प्रोग्राम कैसे लगता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि ग्रहों की कौन कौन सी दृष्टियां होती है, किस ग्रह की कौन कौन सी दृष्टि होती है। मैं कुंडली के माध्यम से आपको बताऊं। सपोज करो कि यहाँ पर सूर्य है। आप कुंडली में यह मत देखना कि यहाँ पर 10 नंबर लिखा हुआ है, यहाँ 11 है, यहाँ 12 है, ये सब चीज़ छोड़ दो जी। सपोज करो कि यहाँ पर सूर्य है, सूर्य की जहाँ वो बैठे होंगे उससे ठीक सामने यानी सप्तम भाव पर उनकी दृष्टि सातवीं दृष्टि होती है। सूर्य की केवल एक ही दृष्टि होती है, वो होती है सप्तम दृष्टि। जहाँ बैठे हैं वहाँ से ठीक सामने सप्तम दृष्टि पर वो भी देखते हैं। ऐसे ही अगर सपोज करो चंद्रमा है, यहाँ पे चंद्रमा की भी केवल एक ही दृष्टि होती है, वो जहाँ बैठे रहते हैं उससे ठीक सातवें भाव पर वो अपनी दृष्टि डालते हैं। उसके अलावा मंगल है, सपोज करो यहाँ पर मंगल है तो मंगल की तीन दृष्टियाँ होती हैं। मंगल जहाँ बैठे रहते हैं वहाँ से चौथे भाव पर भी दृष्टि डालते हैं, सप्तम भाव पर भी दृष्टि डालते हैं और अष्टम भाव पर भी दृष्टि डालते हैं। यानी मंगल अपनी जगह से चौथे भाव पे, सातवें भाव पर, वो आठवें भाव पर दृष्टि डालते हैं। यानी मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं। उसके बाद सपोज करो बुध यहाँ पर बैठे हुए हैं, बुध की एक ही दृष्टि होती है, जहाँ वो बैठे रहते हैं उसके ठीक सामने पर यानी सप्तम भाव पर उनकी दृष्टि होती है। सपोज करो बुध यहाँ बैठे होंगे तो यहाँ देखेंगे, यहाँ बैठे होंगे तो यहाँ देखेंगे, इसके अलावा और कुछ भी नहीं देखेंगे और कोई भाव नहीं देखेंगे। उसके बाद बृहस्पति, सपोज करो बृहस्पति यहाँ बैठे हुए हैं, बृहस्पति की भी तीन दृष्टियाँ होती हैं। बृहस्पति जहाँ बैठे रहते हैं वहाँ से पांचवी दृष्टि, सपोज करो यहाँ बैठे हैं तो यहाँ से पांचवी दृष्टि, सातवीं दृष्टि व नौवीं दृष्टि। यानी बृहस्पति की तीन दृष्टियाँ होती हैं, पांचवी, सातवीं व नौवीं दृष्टि होती है।
उसके अलावा शुक्र की जहां बैठे होंगे शुक्र, वहां से सप्तम भाव पर यानी सीधे पे देखेंगे, सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे। उसके अलावा शनि, अगर शनि यहाँ बैठे होंगे, शनि की भी तीन दृष्टियाँ होती हैं, तीसरी दृष्टि, सप्तम दृष्टि और दसम दृष्टि। यानी शनि यहाँ से तीसरे भाव को देखेंगे, सातवें भाव को देखेंगे और दसम भाव को देखेंगे। यानी शनि की तीन दृष्टियाँ होती हैं, तीसरी, सप्तम और दसम दृष्टि। उसके अलावा राहु की भी तीन दृष्टियाँ होती है। सपोज करो राहु यहाँ बैठे होंगे तो राहु पंचम भाव को भी देखेंगे, सप्तम भाव को भी देखेंगे और नवम भाव को भी देखेंगे। यानी राहु की भी तीन दृष्टियाँ होती है, पांचवी, सातवीं वो नौवीं राशि। ऐसी केतु भी सेम, केतु की भी जहाँ बैठे होंगे पंचम दृष्टि होती है, सप्तम दृष्टि होती है और नवम दृष्टि होती है। एक चीज़ यहाँ पर सोचने वाली बात है, सिर्फ कोई भी ग्रह होगा वो अपने सप्तम भाव को हमेशा देखता है, चाहे वो कोई भी ग्रह है। 9 ग्रहों में से हर ग्रह की सप्तम दृष्टि होती है, बाकी और ग्रहों की सप्तम दृष्टि कुछ की तीसरी होती है, सातवीं होती है, वो 10वीं होती है, कुछ की पांचवीं, सातवीं, वो नौवीं होती है, कुछ की चौथी, सातवीं, वो आठवीं दृष्टि होती है। लेकिन सातवीं दृष्टि हर ग्रह की होती है। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि सपोज करो कि बृहस्पति है, बृहस्पति एक ऐसा ग्रह है जो पुत्र का कारक है, पति का कारक है, विद्या का कारक है। लेकिन बृहस्पति की एक खास बात यह है कि बृहस्पति अगर दूसरे भाव में, पंचम भाव में, वो सप्तम भाव में अगर अकेले बैठे हों और उन पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि न हो तो वह धन का, पुत्र का, वो पत्नी का नाशक होता है। ऐसे ही मैं आपको बता दूं, मांगलिक दोष भी होता है। मांगलिक दोष होता है जो शादी ब्याह के टाइम पर लोग मांगलिक दोष देखते हैं कि मंगल लग्न में है, चौथे भाव में है, सातवें भाव में है, या आठवें भाव में है, या 12वें भाव में है। सपोज करो मंगल इसी भाव में बैठे हों, लेकिन मंगल अगर 0 डिग्री के हैं, 28-29 डिग्री के हैं, मंगल अगर स्वगृही है या बकरी है या अस्त है, अगर ये सब चीज़ें हैं, या चंद्रमा केंद्र में हो, 1, 4, 7, 10 में हो, या बृहस्पति मंगल को देखते हुए हूँ, या चंद्रमा मंगल को देखते होंगे, तो मंगल दोष खत्म हो जाता है। अगली जानकारी हम आपको अगले एपिसोड में देंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत प्रणाम।